नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज दोस्तों हम इस वीडियो में Child Development and Pedagogy का Syllabus डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि एक नेसेसरी पार्ट है। अगर आप सीटेट की तैयारी शुरू कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको Syllabus का ज्ञान होना चाहिए। अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि सर बताइए क्या पढ़ें, हमारे पास कोई बुक हमें सजेस्ट कर दीजिए जिससे कि हम अच्छे से सीटेट की तैयारी कर सकें। तो ऐसे लोगों को जवाब देना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि उनको हम कितना भी समझा लें, कोई भी किताब बता दें, अक्सर उनको Syllabus ही नहीं पता कि आखिर पढ़ना क्या है, तो वो कहाँ तक पढ़ेंगे, कितनी किताबें पढ़ लेंगे, है ना। देखिए, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति युद्ध भूमि में युद्ध लड़ने जा रहा है, जैसे पहले राजा महाराजा भी अक्सर युद्ध लड़ा करते थे, तो युद्ध जीतने का सबसे आसान तरीका एक यही होता था, और ये एक तकनीक भी होती थी जो पहले के लोग अपनाते थे। वो अक्सर ये पहले से ही जान के चलते थे कि सामने जो विरोधी सेना है उनकी, उनके सीक्रेट्स उनको पता करने की कोशिश करते थे, जो उनके गुप्तचर होते थे उनसे वो इन्फॉर्मेशन लेते थे कि भाई सामने वाले के पास कितनी घुड़सवार है, कितनी पैदल सेना है, कितनी हाथियाँ हैं, ये सारी चीज़ें वो पता करते थे। तो उसी प्रकार से अगर आप भी सीटेट दे रहे हैं तो सीटेट की में एग्ज़ाम में जाने से पहले, अपीयर होने से पहले आपको सीटेट के Syllabus का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। और सीटेट का Syllabus अगर आप देखेंगे तो चीज़ें इतनी सिंपल लिख दी गई है ना कि कोई भी व्यक्ति पढ़ेगा तो उसको लगेगा बहुत ही छोटा Syllabus है, लेकिन एक्चुअल में Syllabus इज़ वेरी वास्ट है ना। और अगर आप अच्छे से इसको समझ लें, क्योंकि इसको डीकोड करना भी ज़रूरी है, है ना। तो आज मैं आपको इस वीडियो में अच्छे से समझाऊंगा Child Development and Psychology only for Paper 1 की जो Syllabus है सीडीपी का, उसको हम कैसे डिकोड करें। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहली चीज़ मैं आपको यहाँ पे ये बता देना चाहता हूँ कि अगर आप Child Development and Pedagogy का सेक्शन देखेंगे तो ये 30 मार्क्स का सेक्शन होता है। इसमें 30 क्वेश्चंस होते हैं, एक क्वेश्चन एक नंबर का होता है, नो डाउट, सिंपल सी चीज़ है। लेकिन इसके अलावा अगर आप देखें ना तो इसको ना तीन सेक्शन में बांट दिया गया है। पहला सेक्शन है वो कहलाता है Child Development, which is primary school child, इसकी बात की गई है। और यहाँ पे डिफाइंड है कि 15 मार्क्स का जो क्वेश्चन है वो सिर्फ इसी सेक्शन से आएगा, Child Development से, ठीक है। उसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो यहाँ पे जो नेक्स्ट सेक्शन है वो है कंसेप्ट ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन, यानी कि इंक्लूसिव एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। Understanding children with special needs, और ये जो है ये 5 मार्क्स का क्वेश्चन होता है। यानी कि सिर्फ दो शब्द यहाँ पे आप देखिए, inclusive education and next is children with special need. तो सिर्फ यही दो चीज़ें 5 नंबर का वेटेज है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पे लर्निंग एंड Pedagogy, जो कि सेक्शन सी है, लर्निंग एंड Pedagogy, ये टेन मार्क्स का क्वेश्चन इसमें से पूछा जाता है। तो इस प्रकार आप देखेंगे तो टोटल तीस मार्क्स का जो क्वेश्चन है वो सीडीपी से पूछा जाता है। लेकिन ये सिर्फ इतना सिंपल नहीं है, ये तो सिर्फ हेडिंग्स है, डिटेल में आप इसको समझिए और ये जो वर्ड्स दे रखे हैं ना, इनको भी अच्छे से समझने की कोशिश करिए। तो कहते हैं ना इंग्लिश में एक कहावत है, रीड बिटवीन द लाइंस, तो आपको समझना पड़ेगा कि जो ये लिखे हुए हैं ना, इनके अंदर भी क्या-क्या चीज़ें छिपी हैं। तो यही चीज़ मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वन बाय वन हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं सेक्शन ए की, जो कि है Child Development वाला पोर्शन। Child Development वाला पोर्शन कम्प्लीटली जो साइकोलॉजिकल है, चाइल्ड साइकोलॉजी, उसका पार्ट है। और इसमें आपको मोस्टली जो थ्योरीज वगैरह होती हैं वो पढ़नी होती है। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको समझा दूँ, concept of development and its relationship with learning, है ना। अब आप इसमें देखेंगे तो इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं। मीनिंग ऑफ डेवलपमेंट, डेवलपमेंट के कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं, कौन-कौन से डायमेंशंस होते हैं, ये सारे आपको पता होने चाहिए। इसका लर्निंग के साथ क्या रिलेशनशिप है, इसके साथ-साथ जो डेवलपमेंटल स्टेजेस होते हैं वो आपको सारे पता होने चाहिए। कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो डेवलपमेंट को अफेक्ट करते हैं, ये सारी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो सिर्फ ये इतना सा लिखा हुआ है। नेक्स्ट है principles of development of children. अब अगर आप देखेंगे तो लगभग चौदह पंद्रह प्रिंसिपल्स ऑफ होते हैं डेवलपमेंट के मोटा मोटी, like principle of continuity, heredity and environment, principle of individual difference, है ना। इस तरीके से लगभग चौदह पंद्रह प्रिंसिपल्स हैं, वो सारे आपको पढ़ने पड़ेंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि इन प्रिंसिपल्स का कैसे यूज़ किया जाता है by the teacher and parents जो हैं उनको आ, मतलब बच्चे की जो लर्निंग स्ट्रेटजीज होती हैं उनको डेवलप करने में पेरेंट्स एंड टीचर्स कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। That is also part of principles of development of children. Next जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, that is the influence of heredity and environment. तो सबसे पहले आपको हेरिडिटी का मतलब पता करना पड़ेगा कि हेरिडिटी का मतलब क्या होता है। और अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर भी दो लॉज हैं, लॉज ऑफ हेरिडिटी। ऑलरेडी मैंने इस पर वीडियो भी बनाई थी लॉज ऑफ हेरिडिटी पर, जो कि मेंडल ने दी थी, उनके उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था तो उन्होंने ये प्रिंसिपल्स दिए थे। इसके अलावा फिर आपको इन्वायरमेंट पता होना चाहिए। Environment is not just about the physical environment. एक बच्चे के लिए इन्वायरमेंट अलग चीज़ हो जाती है जब वो खासकर जब जब चाइल्ड साइकोलॉजी पढ़ रहे होते हैं तो वहाँ पे इन्वायरमेंट का मतलब थोड़ा वास्ट होता है। तो हमें पता होना चाहिए इन्फ्लुएंस ऑफ हेरिडिटी एनवायरनमेंट क्या होता है एक बच्चे के ऊपर, ये चीज़ हमें पता होना चाहिए। इस पर फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं सीटेट में, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट is socialisation process हमें पता होना चाहिए, सोशल वर्ल्ड एंड चिल्ड्रन। अब क्योंकि बच्चा जो है वो जन्म के बाद उसमें सोशलाइजेशन तो स्टार्ट हो ही जाता है, लेकिन सोशलाइजेशन के भी बहुत सारे प्रिंसिपल्स हैं। लेकिन उससे पहले पहले हमें देखना चाहिए कि जो बच्चे के जो नियर अबाउट हैं, जो बच्चे के सोशलाइजेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, that is their teacher, parents and peers, इनका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो जब हम सोशलाइजेशन प्रोसेस पढ़ रहे होंगे तो हमें इन तीनों फैक्टर्स को ध्यान में रख के पढ़ना पड़ेगा, एक बच्चे पर सोशलाइजेशन प्रोसेस के दौरान इनका क्या इफेक्ट पड़ता है। और बहुत सारी थ्योरीज भी इसको लेकर दी दी गई हैं सोशलाइजेशन से रिलेटेड है, जैसे कि ब्रोनफेन ब्रेनर की एक थ्योरी थी, हालांकि वो इकोलॉजिकल थ्योरी थी बट काफ़ी हद तक क्लोज है सोशलाइजेशन के, उसको भी आप समझेंगे तो काफ़ी हद तक आपको सोशलाइजेशन प्रोसेस समझ में आएगा। साथ के साथ कुछ डिफाइंड स्पेसिफिक प्रिंसिपल्स हैं, थियरीज हैं जो कि सोशलाइजेशन से रिलेटेड ही हैं, लाइक पियाजे ने, कोहलबर्ग ने, वाइगोत्स्की ने, इन सब ने सोशलाइजेशन के ऊपर अपने अपने थियरीज दे रखी हैं। पियाजे का जो मेंटल डेवलपमेंट जो पार्ट है कॉग्निटिव डेवलपमेंट, उस पर भी उनकी एक फेमस थ्योरी तो है ही, लेकिन सोशलाइजेशन से रिलेटेड थ्योरी भी है। साथ के साथ हमें उनका क्रिटिकल पर्सपेक्टिव भी पता होना चाहिए कि सिर्फ इतना ही नहीं हम इस थ्योरीज को पढ़ लें, उसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा और एक टीचर के लिए कैसे वो गाइडेंस है, ये सारी चीज़ें हमें पता होना चाहिए। क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं पूछे जाते हैं सी टेट में, आपको ये बात पता होगी। अगर आप पहली बार सी टेट दे रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, क्वेश्चन कभी भी टू द पॉइंट नहीं पूछे जाते। फॉर एग्जांपल ये नहीं पूछा जाएगा कि वाइगोत्स्की ने जो सोशलाइजेशन की थ्योरी दी थी वो कब दी थी, है ना, या कौन-कौन से स्टेजेस थे। इस तरीके से क्वेश्चन कभी भी नहीं पूछे जाते हैं। इम्प्लीमेंटेशन, एप्लीकेबल क्वेश्चंस जो होते हैं ना, वो ज़्यादा पूछे जाते हैं सी टेट में। तो इसलिए आपको हर पर्सपेक्टिव पता होना चाहिए, क्रिटिकल पर्सपेक्टिव भी पता होना चाहिए उसका, है ना, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट बात होगी concept of child centred. Child centred पे तो खूब भर भर के क्वेश्चन सी टेट में पूछे जाते हैं। तो चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच पता होना चाहिए आपको क्या है, इसके पीछे के जो भी साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स हैं वो भी आपको पता होने चाहिए कि भाई चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच कैसे काम करती है। इससे रिलेटेड जो भी मेथड स्टार्ट हो जाते हैं चाइल्ड सेंटर्ड से रिलेटेड, लाइक प्लेवे मेथड हो गया या बाकी चीज़ें हो गई, वो आपको पता होना चाहिए। And next is progressive education, आपको पता होना चाहिए कि प्रोग्रेसिव एजुकेशन क्या है, ये बेसिक चीज़ आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं हम। Okay, critical perspective of the construct of intelligence, that is important. अब इसके साथ साथ नीचे एक और है मल्टी डायमेंशनल इंटेलिजेंस। तो इन दोनों को मिला के मैं सीधा बोलूँ तो आपको इंटेलिजेंस थ्योरी पता होनी चाहिए कि भाई इंटेलिजेंस थ्योरी कौन-कौन सी है। और यहाँ पे सिर्फ इतना लिख देने से नहीं हो जाता कि आपसे सिर्फ मल्टी डायमेंशनल इंटेलिजेंस ही पूछा जाएगा, नहीं।
अगर आप देखेंगे जब इंटेलिजेंस थ्योरी पढ़ेंगे तो स्पीयरमैन की थ्योरी हो गई और थॉर्नडाइक की थ्योरीज हो गई, इन सबने इंटेलिजेंस पे थ्योरी दी है। One factor, two factor, multi factor theories, इस तरीके से जो इंटेलिजेंस की थ्योरी दी गई है, ये आप सबको सारी थ्योरीज पता होनी चाहिए, है ना। आईक्यू का कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए कि आईक्यू क्या होता है, इससे रिलेटेड सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा कुछ क्रिटिकल पर्सपेक्टिव अगर आपको पता हो तो अच्छी बात है। इंटेलिजेंस से रिलेटेड ही बहुत सारे और भी कंसेप्ट आ जाते हैं, लेकिन उसको हम सेपरेटली देखेंगे। जैसे नीचे देखेंगे आपकी लैंग्वेज एंड थॉट की बात कर रखी है, तो थॉट में बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो इंटेलिजेंस से रिलेटेड ही होती हैं। लाइक थिंकिंग जो हमारा प्रोसेस होता है, divergent thinking, convergent thinking, abstract thinking, concrete thinking, ये सारी चीज़ें थॉट्स में ही आ जाती है और इंटेलिजेंस में भी हम इसको पढ़ेंगे। तो ये थोड़ा सा ओवरलैपिंग है, बट हाँ आपको ये सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी। इसके अलावा लैंग्वेज, लैंग्वेज से रिलेटेड जितने भी प्रिंसिपल्स हैं चॉम्स्की ने दिए थे, पियाजे ने भी दिए थे लैंग्वेज से रिलेटेड, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आने वाली वीडियोज़ में, आपको मैं सारी चीज़ें बताऊंगा, don't worry. Next है जेंडर। जेंडर है सोशल कंस्ट्रक्ट। जेंडर पे क्वेश्चंस खूब पूछे जाते हैं, हर बार पूछे जाते हैं, डेफिनेटली पूछे जाएंगे और ये आगे भी पूछे जाते रहेंगे। तो gender as a social construct कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, एक अप्रोच आपको डेवलप करना पड़ेगा कि बीइंग अ टीचर अगर आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं तो आपका जेंडर पर्सपेक्टिव क्या होना चाहिए, क्योंकि मेनली जो क्वेश्चन आता है ना वो चेक करने के लिए आता है कि आपका जेंडर पर्सपेक्टिव क्या है, आप जेंडर न्यूट्रल हैं या इंक्लाइंड है टुवर्ड्स अ पर्टिकुलर जेंडर, ऐसा तो नहीं है ना। तो ये आपको पता होना चाहिए। सेक्स जेंडर में बेसिक डिफरेंस पता होना चाहिए, जेंडर रोल्स क्या होते हैं, जेंडर बायस क्या होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। एजुकेशनल प्रैक्टिसेस भी आपको पता होने चाहिए। तो इस तरीके से आपको जेंडर के सारे कंसेप्ट पता हों। चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं इसमें, like individual differences among learners, understanding difference based on diversity of language, caste, gender, community and religion. तो क्योंकि हम सोसाइटी में रहते हैं और हमारे यहाँ जो सोसाइटी है खासकर इंडिया में, ये मल्टी डायमेंशनल सोसाइटी है। Multi dimensional in the sense there are caste differences, there are religion differences, there are language differences and gender differences of course. तो ये सारी चीज़ें हमें हैं और इन सब चीज़ों को हमें मैनेज करते हुए क्लासरूम में पढ़ाना होता है। तो वहाँ पे हमारा एक अप्रोच भी बनना चाहिए, जिसको हम बात करेंगे इंक्लूसिव एजुकेशन में भी वो चीज़ आ जाती है, ठीक है। इसके साथ साथ जो इंडिविजुअल डिफरेंस क्रिएट होता है इनकी वजह से, वो भी हमें ध्यान रखना होता है। तो बीइंग अ टीचर आप कैसे इसको हैंडल करेंगे, एक बेसिक अप्रोच यहाँ पे डेवलप करने की ज़रूरत है। ये कोई मतलब ऐसा नहीं कि कोई ये प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल्स नहीं है, एक पर्सपेक्टिव डेवलप करने वाली चीज़ें हैं ये सारी, तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा।
नेक्स्ट है distinction between assessment for learning and assessment of learning, जिसको कई बार फॉर्मेटिव असेसमेंट, समेटिव असेसमेंट भी कह देते हैं। School based assessment, continuous and comprehensive evaluation, CCE pattern, perspective and practice. ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए क्योंकि बीइंग अ टीचर आप असेसमेंट भी करेंगे तो असेसमेंट टूल्स आपको पता होना चाहिए, क्वेश्चंस फॉर्मेशन के कौन-कौन से प्रिंसिपल्स होते हैं वो आपको पता होना चाहिए, है ना। ब्लूप्रिंट क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए, क्वेश्चंस किस टाइप के होते हैं वो आपको पता होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें ना आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा एक ब्लूम टेक्सोनॉमी भी आप इसमें पढ़ेंगे, ब्लूम टेक्सोनॉमी वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको पता होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए। मैं आपको बेसिक डिकोड करके बता रहा हूँ Syllabus की, आपको दिखने में लग रहा है कि इतना सा है लेकिन नहीं, ये बहुत वास्ट है, सारी चीज़ें मैं कवर करने की कोशिश करूँगा। नेक्स्ट है formulating appropriate questions for assessing readiness level of learner, for enhancing learner learning and critical thinking in the classroom and for assessing learner achievement. For example हम अचीवमेंट टेस्ट भी बनाते हैं। आप सबने शायद अगर आपने रेगुलर जेबीटी की है, डाइट किया है, कुछ भी किया है, तो वहाँ पे अगर आप जब आप इंटर्नशिप में जाते हैं तो वहाँ पे आपको एक अचीवमेंट टेस्ट बनाना होता है। I hope आपको पता होगा, प्री टेस्ट पोस्ट टेस्ट भी होता है, उसका पार्ट ही होता है दोनों। तो ये सारी चीज़ें जब हम कर रहे होते हैं तो हम बहुत सारी चीज़ें वहाँ सीख जाते हैं कि कैसे हमें जो असेसमेंट है वो करना है किसी लर्नर का, बच्चे की लर्निंग कैसे इन्हेंस करनी है, क्रिटिकल थिंकिंग क्लासरूम में कैसे डेवलप करनी है, ये सारी चीज़ें हम वहाँ पे सीखते हैं, ठीक है। तो एज अ Syllabus भी इस चीज़ को इंक्लूड किया गया है जिसको कि मैं कवर करूँगा, don't worry. तो इस तरीके से आपने देखा ये जो था पूरा का पूरा that is the part A child development, जिसमें से 15 मार्क्स क्वेश्चन आएगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिसको कि आप बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते, that is the principles of development, heredity and environment. इस पर से क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है, चाहे कुछ पूछा जाए या ना जाए, इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है। पियाजे, कोलबर्ग, वाइगोत्स्की पूछा जाएगा। इंटेलिजेंट की आपको थ्योरीज पता होनी चाहिए। जेंडर बेस्ड क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। इसके अलावा assessment for learning and assessment of learning, इन पर क्वेश्चन डेफिनेटली आता है। आप बाकी चीज़ें स्किप करने की सोच सकते हैं लेकिन स्किप मत करिएगा, बट इनको तो बिल्कुल मत करिएगा, वरना ये मान के चलिए 15 में से 8 मार्क्स तक तो आपके ले आएँगे ईजिली। अगर आप सिर्फ इन टॉपिक्स को कवर कर लेते हैं तो 8 टू 9 मार्क्स आप कंफर्म यहाँ पे श्योर हो जाएँगे। नेक्स्ट चीज़ है जो है B part, that is the concept of inclusive education, understanding children with special needs. ये 5 मार्क्स क्वेश्चन है। टॉपिक सिर्फ दो हैं, इंक्लूसिव एजुकेशन आपको अच्छे से पता हो और चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स के बारे में आपको थोड़ी सी समझ हो। अब इसमें कौन-कौन सी चीज़ें आ जाती हैं, जब हम बात करेंगे चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स तो इसमें दो तरह की डिफ़िकल्टी बच्चा फेस करता है वो चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स में। एक तो फिजिकली डिफ़िकल्ट होता है बच्चा, मतलब डिफरेंटली एबल्ड होता है फिजिकली।
लाइक उसको हियरिंग प्रॉब्लम है, आइज़ में प्रॉब्लम है, स्पीच डिसऑर्डर है कोई, that is different. And one is learning disorder, कि कई बार बच्चे को लर्निंग डिसऑर्डर भी होती है, लाइक डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, डिसग्राफिया, ये सारी चीज़ें जो है ना, that is the learning disorder. तो फिर भी आपको ये पता होना चाहिए इस चीज़ में, ठीक है, इतना ईजी इसको मत समझिए। इसके अलावा जब आप special, children with special needs पढ़ रहे होंगे तो वहाँ पे आपको इसको इंक्लूसिव एजुकेशन को इसके साथ जोड़ के पढ़ना है कि अगर आपके सामने इस तरीके के बच्चे हैं तो इंक्लूसिव एजुकेशन के तहत आप उनको कैसे एक साथ पढ़ाएंगे। बट ध्यान रहे, इंक्लूसिव एजुकेशन सिर्फ चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स के साथ लिमिटेड नहीं है। जैसे कि हमने देखा ना, बैकग्राउंड भी अगर बच्चे का अलग है, रिलीजियस बैकग्राउंड डिफरेंट है, कास्ट डिफरेंस है, जेंडर डिफरेंस है, तो ये सारी चीज़ें हमें इंक्लूड करनी पड़ती है इंक्लूसिव एजुकेशन में। तो इस तरीके से हमें काम करना है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो इसमें डिटेल में क्या क्या बता रखा है कि आपको पता हो कि जो addressing learner from diverse background including disadvantage and deprived, जो कि किसी भी तरीके से सोशली डिप्राइव्ड हो सकते हैं, है ना, इकोनॉमिकली डिप्राइव्ड हो सकते हैं, उस तरीके के बच्चों को आपको कैसे एड्रेस करना है। Next, needs of children with learning difficulties, जैसे कि मैंने आपको बताया dyslexia, dyscalculia, dysgraphia and that's all, impairment etcetera. किसी तरीके की उसको इम्पेयरमेंट है, लाइक फिजिकल प्रॉब्लम है, स्पीच डिसऑर्डर है, हियरिंग इम्पेयरमेंट है, आइज़ में कोई प्रॉब्लम है, है ना, इस तरीके की अगर प्रॉब्लम है तो। इसके अलावा addressing the talented, creative, specially abled learners. अब आपको ध्यान रहे इंक्लूसिव एजुकेशन में आपको सिर्फ ये नहीं सोचना है कि इसमें स्पेशल नीड्स के बच्चे होंगे, स्पेशल नीड्स के बच्चे, टैलेंटेड बच्चे भी, क्रिएटिव बच्चे भी, they, they also need, uh, special care, तो वो भी इसमें इंक्लूड हो जाते हैं। तो इसलिए टैलेंटेड, क्रिएटिव ये बच्चे आपको पता होने चाहिए, इनके आपको क्वालिटीज़ पता होनी चाहिए, आप इजीली आइडेंटिफाई कर पाएँ कि आपकी क्लास में कौन सा बच्चा क्रिएटिव है, कौन सा बच्चा टैलेंटेड है, on the basis of their behaviour. बहुत सारी चीज़ें आप ईजिली समझ पाएंगे। तो यहाँ पे आपको एक पर्सपेक्टिव डेवलप करने की ज़रूरत है इन सभी चीज़ों के लिए। नेक्स्ट है learning and pedagogy, how children think and learn, how and why children feel to achieve success in school performance. ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे देखिए कोई आपको बेसिक प्रिंसिपल नहीं पढ़ाया जाएगा कि भाई ये, इस साइकोलॉजिस्ट ने ये कहा था, इस एजुकेशनिस्ट ने ये कहा था, that is not. ये बेसिकली क्या है, that is only just an development of perspective, कि आपको अपना एक पर्सपेक्टिव डेवलप करना है इन सब चीज़ों में। ये हम पढ़ेंगे जब हम डिस्कशन करेंगे, जब हम चीज़ों को सीख रहे होंगे तो वहाँ पे हमारा पर्सपेक्टिव डेवलप होगा। नेक्स्ट है basic process of teaching and learning, children strategy of learning, learning as a social activity, social context of learning. ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे कि लर्निंग अलग-अलग पर्सपेक्टिव में कैसे होती है। ठीक है, child एज अ प्रॉब्लम सॉल्वर भी होता है एंड साइंटिफिक इन्वेस्टिगेटर भी होता है। ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। Alternative conception of learning in children, understanding children's error as significant steps in learning process, and specifically इस पर क्वेश्चंस भी पूछा गया है कई बार कि अगर बच्चा गलती कर रहा है तो इसका मतलब क्या है, या ऐसे भी क्वेश्चन पूछा गया एक बार कि अगर बच्चा गलती कर रहा है तो यहाँ पे किसकी जिम्मेदारी है, शिक्षक जिम्मेदार है, बच्चा स्वयं जिम्मेदार है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था। तो क्वेश्चन यहाँ से डेफिनेटली पूछा जाता है, बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन होते हैं, लेकिन अगर आप पर्सपेक्टिव डेवलप कर लेंगे ना तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। Next is cognition and emotions. आपको बेसिक इमोशंस पता होने चाहिए, वो उनका सोर्स क्या होता है डेवलपमेंट का, ठीक है, हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं बच्चे के डेवलपमेंट में, इमोशंस एंड कॉग्निशन का कितना इंपॉर्टेंट रोल होता है, बेसिक सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। Next is motivation and learning, one of the important topic in psychology. Learning तो है ही, लर्निंग में और भी चीज़ें आ जाती हैं, लाइक लर्निंग प्रिंसिपल्स हैं बहुत सारी, थॉर्नडाइक की हैं और बाकी लोगों की हैं, ठीक है। इसके अलावा मोटिवेशन के ऊपर भी बहुत सारी थ्योरीज हैं। लर्निंग के अलावा लर्निंग कर्व भी है जो हम पढ़ते हैं, किस तरीके से काम करता है, टाइप्स ऑफ लर्निंग भी हम देखते हैं, लर्निंग स्टाइल भी होती हैं, सारी चीज़ें होती हैं। तो ये सब चीज़ें हमें इसमें पढ़नी है। नेक्स्ट है factors contributing to learning, personal and environmental. कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं जो कि लर्निंग को अफेक्ट करते हैं, ये सारी चीज़ें हमें पता होना चाहिए। तो मोटा मोटी देखें तो हमने जो Syllabus है Child Development एंड साइकोलॉजी उसको डिकोड किया है, क्योंकि यहाँ पर चीज़ें बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट में हैं। लेकिन जब मैंने आपको सब समझाया तो उम्मीद करता हूँ आप समझ पा रहे होंगे कि Syllabus बहुत वास्ट है, लेकिन स्टेप बाय स्टेप हमें जाने की ज़रूरत है। हम एकदम से एक स्टेप से सीधा टेंथ स्टेप पे नहीं जा सकते, वन बाय वन हमें जाने की ज़रूरत है। बेहतर है कि चीज़ें अगर सीक्वेंस में हो, अगर आप मेरे अलावा कहीं से भी पढ़ रहे हैं तो ध्यान रखिएगा सीक्वेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है लर्निंग में। आप किसी भी चीज़ को पढ़ रहे हैं और अगर आप उसका लर्निंग चेन जो होती है उसको अगर आप ब्रेक कर दें, that is difficult for you also. तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बुक्स की अगर मैं बात करूँ तो मार्केट में बहुत सारी बुक्स हैं, आप किसी भी बुक से पढ़िए। मैं किसी को भी यहाँ पे प्रमोट नहीं करूँगा कि आप इस बुक से पढ़िए उस बुक से पढ़िए, इट इज़ योर चॉइस. क्योंकि मैं खुद यहाँ पर आपको पढ़ाने ही आया हूँ, मैं सारी चीज़ें खुद अपने चैनल पर आपको प्रोवाइड कर दूँगा। उम्मीद है कि आपको शायद किसी बुक की ज़रूरत भी ना पड़े। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।